Hello and good evening. Tax administration of companies करते हैं। इसका प्रैक्टिकल पोर्शन आपको लाइव सेशंस में मिलेगा, थ्योरी पोर्शन यहाँ पे है, बहुत ज़्यादा इसमें थ्योरी पोर्शन है नहीं, कुछ पाँच छः स्लाइड्स में डन हो जाएगा। Let's just get going on this. सबसे पहली चीज़ समझते हैं कि कंपनीज के केस में चार्जेबिलिटी एचएमआरसी करता कैसे है, यानी कि टैक्स चार्जेबिलिटी कैसे अराइज होती है। सबसे पहली चीज़, एचएमआरसी नोटिस भेजता है कंपनीज को कि भाई ड्यू डेट आ गई, अपनी टैक्स रिटर्न फाइल कर दो। तो सबसे पहले ये नोटिस भेजता है एचएमआरसी। अब जिन कंपनीज को ये नोटिस नहीं मिलता उन कंपनीज को एचएमआरसी को नोटिफाई करना होता है। ये नोटिफाई आप क्या बोल के करेंगे if you are a company कि भाई मेरा कोई इनकम टैक्स ड्यू बनता है, मेरा चार्जेबल गेन है फॉर the year, ये आप नोटिफाई करेंगे एचएमआरसी को। इसकी एक टाइम लिमिट होती है। ये क्या टाइम लिमिट है? 12 months from the end of the accounting period. आपका जो भी अकाउंटिंग पीरियड है उसके 12 महीने के अंदर अंदर you have to tell HMRC कि साहब ये कमाई हुई है हमारी, वरना फर्स्ट स्टेप में तो एचएमआरसी आपको नोटिस इशू करता है, लेकिन यूजुअली कंपनीज खुद ही अपने ड्यू डेट में ही, टाइम फ्रेम में ही अपनी रिटर्न फाइल कर देते हैं। अगर आपने एचएमआरसी को नहीं बताया अपनी चार्जेबिलिटी के बारे में कि मैं कुछ कमाई कर रहा हूं और उस पर कॉर्पोरेशन टैक्स या फिर सीजीटी, अच्छा कंपनीज के केस में तो सीजीटी है नहीं, चार्जेबल गेन बनता है और चार्जेबल गेन पे मुझे टैक्स पे करना है, अगर आपने ये नहीं बताया then you will be expose to a standard penalty. तो भाई टाइम पे बता देना, पॉइंट ये, if you are a company then you have to tell this, you have to notify to HMRC कि आप कुछ इनकम टैक्स ड्यू लेके बैठे हैं, कुछ कॉर्पोरेशन टैक्स ड्यू लेके बैठे हैं। अब आप जब रिटर्न फाइल कर देते हैं, बाय चांस लेट सपोज कुछ गलती हो गई, क्या टैक्स रिटर्न को अमेंड किया जा सकता है? बिल्कुल किया जा सकता है। दो ऑप्शंस हो सकते हैं, या तो आपकी रिटर्न में अमेंडमेंट एचएमआरसी कर दे या फिर आप खुद करें, यानी कंपनी खुद करे। अगर एचएमआरसी मिस्टेक्स करेक्ट करेगी या फिर अमेंडमेंट करेगी तो वो बिल्कुल ऑब्वियस मिस्टेक्स जो होते हैं उन्हीं को एक कमेंट वो करेक्ट करेगी। आपने जिस दिन भी रिटर्न फाइल करी उसके नौ महीने के अंदर अंदर, यानी नाइन मंथ्स के अंदर अंदर अगर एचएमआरसी को दिखता है कि कुछ बहुत ही ऑब्वियस सा मिस्टेक है, two thousand plus two thousand उन्होंने सिक्स थाउजेंड लिखा हुआ है, वो उसको करेक्ट खुद ही कर देंगे। आपको अगर करेक्शन करना है, यानी अगर कंपनी को करेक्शन करना है, तो आपको within twelve months of filing date ये करना है। तो सबसे पहले तो आप पकड़ते हैं कि ये डेट आपके लिए क्या होगी। लेट सपोज आपका अकाउंटिंग पीरियड एंड होता है थर्टी फर्स्ट मार्च 2022 को, आपकी फाइलिंग डेट क्या होगी? इस डेट के नेक्स्ट बारह महीने, यानी थर्टी फर्स्ट मार्च 2023 तक आपको रिटर्न फाइल करनी है।
इस डेट से और 12 महीने तक आप अपनी रिटर्न को अमेंड कर सकते हैं। यानी कि थर्टी फर्स्ट मार्च 23 से 12 महीने तक कंपनी अपनी इनकम टैक्स रिटर्न को, कॉर्पोरेशन टैक्स रिटर्न को अमेंड कर सकती है। ठीक है, ध्यान रखना, अगर एचएमआरसी को करेक्शन करना है या अमेंडमेंट करना है तो जिस दिन रिटर्न फाइल हुई थी, डेट ऑफ रिटर्न फाइलिंग, उस दिन से 9 महीने के अंदर अंदर एचएमआरसी करेक्शंस कर सकती है। अगर एचएमआरसी ने 9 महीने में करेक्शन नहीं किया तो मान के चलो कि रिटर्न ठीक है। अगर कंपनी को अमेंडमेंट करना है, जो भी आपकी रिटर्न फाइलिंग की डेट थी उससे 12 महीने के अंदर अंदर तक आप इसका अमेंडमेंट कर सकते हैं। तो सबसे पहले तो फाइलिंग डेट पकड़ना, वो आपके अकाउंटिंग पीरियड से 12 महीने के अंदर अंदर का पीरियड होता है। ये अकाउंटिंग पीरियड से 12 मंथ्स के अंदर अंदर रिटर्न फाइल कर दो। ये जो डेट आई, इस डेट से नेक्स्ट 12 महीने तक आप इसका अमेंडमेंट कर सकते हैं। तो अमेंडमेंट का ध्यान रखना, 9 महीने और 12 महीने का पीरियड है। अब आगे बात करते हैं कि ठीक है जी, आप गलतियां कर सकते हैं, अमेंडमेंट भी कर सकते हैं, यानी हो सकता है कि टैक्स भी ओवरपे करके बैठे हो, बिल्कुल हो सकता है। यानी अगर आपने किसी भी कारण से, गलती से कोई एरर हो गया, टैक्स ज्यादा पे कर दिया क्योंकि आप लॉ को समझ नहीं पाए, ओवर पेमेंट ऑफ टैक्स हो गया, तो आप एचएमआर से, एचएमआरसी से क्लेम कर लो। अब इस क्लेम को करने की भी कुछ टाइम लिमिट होती है। What is that time limit? 4 years from the end of the accounting period to which the error relates. मतलब जिस अकाउंटिंग पीरियड के रिलेशन में आप इस एरर पे क्लेम बना रहे हैं, इस अकाउंटिंग पीरियड के एंड से 4 साल। तो वापस से सुनो, लेट्स सपोज आप थर्टी फर्स्ट मार्च 2023 की रिटर्न के ऊपर आपको लगता है ओहो हो ये तो गलत कर दिया मैंने और इसकी वजह से टैक्स ज्यादा पे हो गया। आप इस डेट के 4 साल तक एचएमआरसी को क्लेम डाल सकते हैं कि भाई मैंने इस कारण से, ये गलती से मेरा एरर हो गया था, I could not understand the law and because of that I have overpaid the tax, please refund the excess tax paid. तो ये होता है ओवर पेमेंट ऑफ टैक्स का क्लेम करना, जिसके लिए टाइम लिमिट है 4 साल। अब आप लेट टैक्स पे करो या फिर आपको रिफंड मिले, वो विदाउट इंटरेस्ट तो नहीं होगा। अगर आप लेट पेमेंट ऑफ टैक्स कर रहे हो तो डिपार्टमेंट आपसे इंटरेस्ट भी वसूलेगा। इसी तरह से अगर डिपार्टमेंट आपको रिफंड दे रहा है और बहुत टाइम बाद रिफंड दे रहा है, वो आपको विद इंटरेस्ट देगा, simple as simple as that. तो ये दो इंटरेस्ट हुए, एक आपका लेट पेमेंट वाला इंटरेस्ट और दूसरा जब आपको एचएमआरसी लौटाएगी तो रीपेमेंट वाला इंटरेस्ट। अब थोड़ा सा ध्यान रखना यार, यहाँ पे एचएमआरसी इज द किंग, आपसे लेगी 3.25% पर एनम पे और आपको देगी 0.5% पर एनम का जो भी आपका रिफंड है उस पर इंटरेस्ट जो है सो है, कुछ कर तो सकते नहीं। अब इंटरेस्ट आप कैसे कैलकुलेट करेंगे? जो भी नॉर्मल ड्यू डेट थी, जैसे टैक्स पे करने की ड्यू डेट थी, आपने उसके चार महीने बाद टैक्स पे किया तो चार महीने का इंटरेस्ट आपको पे करना है। That is three point two five percent के बेसिस पे आप करेंगे चार महीने का, क्योंकि आपने चार महीने का डिलेड पेमेंट ऑफ टैक्स किया है। Same applies to HMRC, उसकी जो भी ड्यू डेट ऑफ पेमेंट थी रिफंड प्रोसेस करने की, उसके थोड़ा टाइम बाद किया तो with interest the department will give you. ये आपका 3.25 है और एचएमआरसी का 0.5 है। अब आते हैं मेंटेनिंग रिकॉर्ड्स पे। क्या ऐसा है क्या मैंने रिटर्न फाइल कर दी उसके बाद में जो भी डॉक्यूमेंट्स है मैं सब फाड़ के फेंक सकती हूँ? No, that can not be done. आपको अपने बुक्स ऑफ अकाउंट्स मेंटेन करके रखने हैं छह सालों तक। आपका जो भी अकाउंटिंग पीरियड है, थर्टी फर्स्ट मार्च 23 मैंने लिया, इसके छह सालों तक आपको आपके बुक्स ऑफ अकाउंट्स को संभाल के रखना है। क्यों? डिपार्टमेंट कभी भी खोल सकता है ना, कभी भी कंप्लायंस चेक करने आ सकता है कि आपने सब कुछ कंप्लाई किया कि नहीं किया। कंप्लायंस चेक जिस दिन हो जाए उस दिन फाड़ देना, कंप्लायंस चेक पहले हो जाए तो पहले फाड़ देना, नहीं हो तो छह साल तक तो रखो ही रखो। या फिर तीसरी चीज हो सकती है कि कंप्लायंस चेक जब तक हो सकता था वो डेट निकल गई, तो कंप्लायंस चेक की भी कुछ टाइम लिमिट है, आएगा अभी आगे। तो टाइम लिमिट में ही होते हैं ये सारे असेसमेंट्स। आपको अपने बुक्स ऑफ अकाउंट्स रखने हैं छह साल तक, इसकी टाइम लिमिट का ध्यान रखना, सिक्स ईयर्स आएगा। अब आते हैं डिटर्मिनेशन असेसमेंट। जैसे कंप्लायंस चेक है वैसे एक डिटर्मिनेशन असेसमेंट होता है। ये क्या होता है? एचएमआरसी डिटरमाइन करता है कि एक कंपनी का कितना टैक्स ड्यू है, दैट इज डिटर्मिनेशन असेसमेंट. जैसे एक कंपनी होती है वो खुद बताती है कि भाई मेरा इतना टैक्स है, उसको बोलते हैं हम सेल्फ असेसमेंट। सेल्फ असेसमेंट जब कंपनी करती है उसके बाद में डिटर्मिनेशन करता है एचएमआरसी कि जो इसने बोला है वो सब ठीक है कि नहीं है। यानी एक तरह से जो ये आपका डिटर्मिनेशन असेसमेंट है ये आपके सेल्फ असेसमेंट को रिप्लेस कर देगा। आप सेल्फ असेसमेंट करेंगे, कंपनी पहले सेल्फ असेस करके खुद से कैलकुलेशन करके अपनी इनकम बताएगी, ये टैक्स ड्यू बनता है वो बताएगी, फिर एचएमआरसी उस पर डिटर्मिनेशन असेसमेंट करके कंफर्म कर देगा। अब एक चीज का ध्यान रखना, डिटर्मिनेशन असेसमेंट के अगेंस्ट कोई अपील नहीं कर सकते हैं आप कहीं पे भी, किसी भी ट्रिब्यूनल में अपील नहीं हो सकती है। डिटर्मिनेशन असेसमेंट कभी भी हो सकता है क्या? नहीं, इसकी टाइम लिमिट है। रिटर्न फाइलिंग की जो डेट थी उससे तीन साल के अंदर अंदर ही डिटर्मिनेशन असेसमेंट हो सकता है, उसके बाद नहीं। अब हम कॉम्प्लायंस चेक की बात कर रहे थे कि बुक्स ऑफ अकाउंट्स मेंटेन करो छह साल तक या फिर कंप्लायंस चेक जब तक हो जाए तब तक। ये आ गया कंप्लायंस चेक। कंप्लायंस चेक होने के पीछे कुछ रीजन होना जरूरी है। एचएमआरसी कंप्लायंस चेक करेगा भी क्यों?
जब उसको शक हो, दया इसकी इनकम में कुछ गड़बड़ है, यानी कुछ सस्पिशन हो, तभी कॉम्प्लायंस चेक होता है कि यार चेक कर लो, इस बंदे ने ऐसा लग रहा है कि कॉम्प्लायंस सारी करी नहीं है, कुछ गड़बड़ है, दया तोड़ दो दरवाजा और देखो इस बंदे ने क्या क्या फॉलो नहीं किया, कंप्लाई नहीं किया। That is compliance check. यानी एक तो सस्पिशन होगा कि भाई साहब इसने इनकम गलत डिक्लेयर करी है, अंडर डिक्लेयर करी है, या फिर सस्पिशन हो सकता है कि जो डिडक्शंस ले लिए हैं वो ज्यादा ले लिए, इतना एलिजिबल नहीं बनता था ये बंदा। तीसरी चीज हो सकती है एचएमआरसी के पास कोई और इंफॉर्मेशन हो जिसकी वजह से वो रैंडमली चाहती है कि यार इस बंदे को खोल लो। तो कॉम्प्लायंस चेक होने की आपके पास टाइम लिमिट क्या होती है वो देखो। तो इस टाइम लिमिट तक बुक्स ऑफ अकाउंट्स मेंटेन रखना। हाँ, आपकी रिटर्न टाइम पे ही फाइल होती है, तो नोटिस इश्यू करना होगा within 12 months of actual delivery of return to HMRC. तो अब तो इलेक्ट्रॉनिकली फाइल होती है, यानी जिस दिन भी आपने टाइम पे इलेक्ट्रॉनिक फाइलिंग ऑफ रिटर्न करी है उसके 12 महीने के अंदर अंदर नोटिस इशू हो जाना चाहिए कॉम्प्लायंस चेक का, अगर आपको शक है तो, यानी एचएमआरसी को शक है तो। तो एचएमआरसी को अगर डाउट है कि यार कुछ गड़बड़ हो सकती है दया, तो रिटर्न फाइलिंग के 12 महीने के अंदर अंदर कॉम्प्लायंस चेक का नोटिस दे दो जी, कंपनी को दे, दे दो। अब आपकी रिटर्न खुद ही लेट फाइल हुई है, यानी कंपनी ने रिटर्न ही लेट फाइल करी है, तो कॉम्प्लायंस चेक का नोटिस कब इशू होगा? जिस दिन रिटर्न एचएमआरसी के पास आई उसके बाद वाला थर्टी फर्स्ट जनवरी या थर्टीएथ अप्रैल या फिर थर्टी फर्स्ट जुलाई या फिर थर्टी फर्स्ट अक्टूबर। टाइम पे रिटर्न आती है तो 12 महीने के अंदर अंदर जब से भी आपको रिटर्न मिली, एचएमआरसी को रिटर्न मिली, अगर कंपनी ने रिटर्न लेट फाइल करी है तो जिस दिन भी फाइल करी है उसकी नेक्स्ट फॉलोइंग थर्टी फर्स्ट जनवरी या अप्रैल या फिर थर्टी फर्स्ट जुलाई या फिर thirty first October, this is the last date. Let's suppose एक कंपनी ने लेट फाइलिंग करी और लेट फाइलिंग करके उसने थर्टी फर्स्ट ऑफ अगस्त को रिटर्न फाइल करी है, तो इसके बाद वाली डेट में थर्टी फर्स्ट अक्टूबर को एचएमआरसी कॉम्प्लायंस चेक का नोटिस इशू कर देगी। तो ऐसे वो अपने नोटिस इशू करके चेक कर सकते हैं कि भैया जो बंदा डिक्लेयर कर रहा है वो सही कर रहा है कि नहीं कर रहा है। अब कॉम्प्लायंस चेक के अगेंस्ट एचएमआरसी ने कॉम्प्लायंस चेक किया और एक ऑर्डर दे दिया, क्या इसके अगेंस्ट कंपनी अपील में जा सकती है? जा सकती है within thirty days of the order. यानी एचएमआरसी ने ऑर्डर जिस दिन का दिया है उसके थर्टी डेज के अंदर अंदर अपील में जाना है तो कंपनी जा सकती है, नोबडी कैन स्टॉप देम। अब ये कॉम्प्लायंस चेक और डिटर्मिनेशन असेसमेंट ये सब हो गए।
लेकिन ये तो कुछ चार पाँच सालों तक के पीरियड में ही होते हैं, यानी कंपनी अगर पाँच छह साल निकाल दे उसके बाद में कोई डर नहीं है। ऐसा नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। एक डिस्कवरी असेसमेंट होता है जो टैक्स पेयर के अगेंस्ट एचएमआरसी को बहुत पावर देता है। डिस्कवरी असेसमेंट होता है, सेल्फ असेसमेंट रिटर्न आपने फाइल कर दी, उसके बाद में अगर डिपार्टमेंट को लगता है कि कोई नई इंफॉर्मेशन आई है जिसकी वजह से हम सस्पिशियस हो सकते हैं, तो डिस्कवरी असेसमेंट चालू किया जा सकता है। टाइम लिमिट देखो डिस्कवरी असेसमेंट की, बेसिक टाइम लिमिट है चार साल from the end of the accounting period. ध्यान रखना कॉर्पोरेशन टैक्स में हर time limit end of accounting period से हो रही है, रिटर्न फाइलिंग की भी अकाउंटिंग पीरियड से होती है, तो थोड़ा सा इस पे कॉशियस रहना। दूसरी चीज, अगर आपको लगता है कि सामने वाले ने यानी कि कंपनी ने कोई केयरलेस मिस्टेक करी है तो छह सालों तक डिस्कवरी असेसमेंट हो सकता है from end of accounting period. लेकिन अगर लगता है कि कंपनी ने कोई एरर या मिस्टेक डेलिबरेटली किया है, जानबूझ के कुछ किया है, ये पीरियड बहुत बड़ा है, बीस साल तक कभी भी डिस्कवरी असेसमेंट खुल सकता है। और डिस्कवरी असेसमेंट को क्या अपील किया जा सकता है? किया जा सकता है, it can be appealed against. तो अपील फाइल की जा सकती है डिटर्मिनेशन के अलावा सब चीजों के ऊपर। और with this we end the theory portion of companies का टैक्स एडमिनिस्ट्रेशन। इसमें कुछ लार्ज कंपनीज का कॉन्सेप्ट भी है जहां पे, अ, ऑगमेंटेड प्रॉफिट्स और कई चीजें आती हैं, उन सारों को we have covered in the practical sessions, तो वो आपको वहां मिलेंगी। बट थ्योरी में हमने सिर्फ वो वाला पोर्शन लिया है जो स्ट्रिक्टली सिर्फ बातें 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 ही करता है, नो कैलकुलेशन एट ऑल। इनको पढ़ना एक बार and try the exam kit questions related to this topic. If there is any problem please feel free to reach me. Till the time, thank you so much and keep on studying.